Average student इस तरीके से अगर अप्रोच करेगा तो उसको confidence built भी क्योंकि हम को करने है क्योंकि J-Mains में एक बच्चा बहुत ज़्यादा pressure में होता है तुम बहुत ज़्यादा pressure पे रहते हो ठीक है और यह ऐसे chapters जिसको छोड़ना तो मलब बेवकूफी हो गया अगर तुम इस chapter को right guidance, right motivation, right mentorship. Same होता है मारा JEEE के journey के साथ भी. अगर हमको right motivation guidance मिले तो हम बहुत अच्छा score कर सकते है अपने JEEE के examination में. So hello and welcome back to the channel. This is Vipul Bagga, your JEEE and boards mentor. तो यार आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए ले करके आया हूँ most easy kill chapters of physics, chemistry and math जो आपको JEEE means की preparation में सबसे पहले कर लेने चाहिए ताकि आप अपने safe number को अलग से रख सको. ये ऐसे chapters हैं जो आपको बहुत कम input में बहुत जादा output दे रहे होंगे. बहुत सारे students में को message करते हैं भाईया की chapter की list बता दो जो हमको पहली करनी चाहिए. तो आज वो list आप देखो कि क्यों आप कुन chapters को पहले करना चाहिए ताकि आप अपने जो sure short number है उनको यार अलग करके रख लो. एक चीज़ और बोलना चाहूँगा. अगर आपको right mentorship चाहिए तो अगर आप मेरे साथ जूडते हो तो मैं आपके साथ हर एक time पर रहता हूँ. मैं doubt solve भी करता हूँ. सारी चीज़ होती है. तो telegram की link आपको description में मिल जाएगी. आप हमेरे community को join करो. कुछ personal level पर आपको message करना होता है. अगर आप Instagram चलाते हो तो आप मेरे को Instagram पर follow करके message कर सकते हो. अदर्वाइस आप telegram पर भी भेज सकते हो. ठीक है? तो दोनों की link description में रहेगी. और ये रहा अपना channel आपको और हमारे channel बहुत अच्छा response है. हम बहुत अच्छे से अपने JEE की journey में आगे बढ़ रहे आगे बहुत सारी चीज़े अच्छे-ची करेंगे. तो अगर आप हमारे साथ जूड़ना चाहते हो चैनल को subscribe कर सकते हो. हम लोग बहुत जल्दी 10,000 subscribers पहुँचने वाले हैं. जल्दी से इसको grow करते हैं यार मिल करके 10,000 subscribers हमको जल्दी से पहुचना है. तो आज का main मुद् easy और sure short topics जहां से question तो आए गई आएगा. input कम है, output maximum है और यह ऐसे chapters इसको छोड़ना तो मलब बेवकूफी हो गया. अगर तुम इस chapter को छोड़ करके जा रहे हो मलब तुम अपने मुफ्त के number जो है वो छोड़ करके जा रहे हो. So let's get straight into the video and discuss कि कौन से ऐसे सारे chapters हैं जो हमको must करने हैं और बहुत easy से अपने इसको करकर के score जो है वो ला सकते हैं अपने JEE के examination में. तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कौन-कौन से वो chemistry, physics और maths के chapter हैं. यहर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले में आपको एक बहुत अच्छी information देना चाहता हूँ. हम में से यहर काफी लोग है जो JEE means के साथ साथ और भी बहुत सारे exams की preparation करते हैं और उनके लिए exams दे रहे होते हैं कुछ अलग college पाने के लिए. तो यहर वैसे ही एक lovely professional university का exam ह होता है LPU nest, जो की होने वाला LPU nest 2022. इसके यार में आप लोग के लिए बहुत अच्छी जबरदस्त जो है वो offer आप लोग के लिए लाया हूँ. अगर आप इसके लिए apply करना चाहते हैं तो आपको 80% तक discount जो है वो मिल जाएगा. इसकी link आपको जो है वो description में मिलेगी. आप अगर आप यहां पर college में admission नहीं भी लेते हो तो यहां पर आपको काफी अच्छी scholarships मिल रही होती थ्रूँ J.E.Mains and J.E.Advance rank. तो अगर आप apply करना चाहते हो तो एक बहुत ही अच्छे price पर आपको LPU nest को form मिल जाएगा. अगर आप हमारे साथ apply करते हो तो description में इसकी link होगी पता होगा मैं physical chemistry educator हूँ तो कोई भी doubt होता है उसा भी पूछ सकते हो ठीक है comment section में कुछ भी पूछ सकते हो एकदम free open to all है तो सबसे बहुत करते हैं chemistry के chapter से क्योंकि देखो आपको पता होगा कि जब भी हम J.E.Mains का examination देते हैं आपने बड़े से बड़े विदुवानों से करते हैं तो पहले chemistry करते हैं भले ही second में physics हो या second में maths हो लेकिन पहले chemistry करते हैं क्योंकि chemistry ऐसा subject है जो easy to score रहते है तो 10 के 10 question आप 10 minute में कर सकते हो अगर आपका concept और अपने अच्छे से याद कर रखा है inorganic को ठीक है तो सबसे पहले chemistry क्योंकि अगर आपने starting के 45 minutes में chemistry को 4 दिया और वहां कहीं आप एक अच्छा score ले आए तो automatically आपका confidence जो है वो आस्मान छो रहा होगा फिर आपके physics और maths भी chemistry में ही number नहीं लाए तो फिर maths और physics में pressure आ जाएगा कि अभी एक घंटा बीत रहा और अभी तक मैंने अच्छे से score किया ही नहीं है अगर आप यहाँ पर 60-70 number ले आते हो तो आपको पता है यार मैं को 60-70 number और सी ये selection के लिए 90 में तो आप free हो जाओगे 2 घंटे में 70 number ची मे मैं ले आओंगा confidence से solve करोगे question physics maths के लेकिन अगर यहाँ पर ढल गए तो फिर वहाँ पर यार बहुत बड़ी तुम्हारे लिए दिक्कत हो जाएगी तो सबसे पहले make sure करो कि chemistry के ये सारे chapters आप जो है cover कर रहे हो चलो सबसे पहले easy chapter ये तो हो नहीं चाहिए मतलब ये तो जाना है ठीक है एकदम NCRT based chapter है मैं भी पढ़ा चुका हूं तो आप मेरे से through भी देख सकते हो सर्च करके YouTube में या फिर class में अगर आप नहीं पढ़े हो तो मैं फिर से इसको पढ़ाने वाला हूं तो आप इसको hydrogen chapter को जरूर से कर लेना इसलिए बोल रहा हूं telegram group को join करके र solution है उतना अगर आपने कर लिया आपका J E में plus 4 और plus 4 यहां पर fix है next है आपका again metallurgy, metallurgy में थोड़ा सा NCRT plus आपको other nodes थोड़े से लग रहे होंगे तो ये भी आपके लिए बहुत जादे scoring chapter है सिर्फ ओर्स के नाम कई बार आ जाते हैं और सिर्फ उसका method पूछ ले जाते ह refining method क्या होगा, reduction method क्या होगा वो सारी 2 simple questions यहां पर आ रहे होते हैं next are polymers यह भी अगर आप पूरा NCRT से करते हो तो आप easily score कर पाओगे तो यह इतने scoring chapter है अगर अगर अपने पूरा dedicate करते हो तो आप एक दिन में एक chapter को पूरा master कर लोगे अपने J मेंस के with previous year question तो यह next है आपको NCRT आप इसको करो और इसके जितने भी previous year question आप लगा लो ता आपको पता चल जाए Sblock से कैसे question आते हैं next है surface chemistry again यह physical chemistry का एक मात्र chapter है जो की NCRT से आता है अब जो मैंने यह left hand side में लिखे है जो यह मैंने left hand side में लिखे है यह कुछ जादे ही easy kill chapter से ठीक है यह the most easiest chapter से आपके पूरे chemistry में score करने के लिए अगर मैं इस से थोड़ा उपर level पे आऊँ तो यह भी उतने tough chapter नहीं है बहुत scoring है तो अगर आप यह कर लेते हो उसके बाद आपको करना है biomolecules जिसके लिए आपको अगर आप सिर्फ NCRT पढ़ोगा आपको खुछ से समझ में नहीं पी ब्लॉक आपका पूरा पूरा NCRT रटा होना चाहिए सिंस लेंदी है इसलिए यह वाले bracket पर रखा है मैंने उसके बाद D&F ब्लॉक थोड़ा सा conceptual होता है यह बट यह भी आप NCRT से पढ़ोगे उसके बाद atomic structure यह पूरा जो chapter है बहुत easy है और formula based है अगर आपका concept clear है तो आप बहुत अच्छा है इसमें से score लेकर करके जा पाओगे next है आपका solid state yet again इसमें बहुत जादा easy और repetitive concept आते रहते हैं last है thermodynamics thermodynamics को यहां पर क्यों लिखा है सिंसे लेंदी chapter है लेकिन बहुत जादे scoring है फायदा यह है कि physics में भी same चीज है modern physics modern physics में आपको photoelectric effect ठीक है kinetic energy potential energy फसते हैं mains में कई बड़ दो physics से आ जाता है एक में से आते हैं एक के मिश्री से आता है कई बड़ दो के मिश्री से आ जाते है एक फिस से आता है तो बहुत जादा important चप्टर है तो आप make sure करो कि इन chapters को पहले करो फिर आप deep physical में घुसो deep organic में घुसो फिर coordination compounds और chemical bonding करो इन make sure करो कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस ग्यारा बारा यह बारा चैप्टर एलिस करके आप 12 फोर्जा कित्ता हो गया भी 48 हो गया मेरे खाल से न हां 48 हो गया 48 मार्क्स आप ensure कर लो 50 नंबर आप इससे पहले ensure करो फिर आगे की तरफ चलना चलते हैं next subject की तरफ next subject है और physics, physics की बात कर लेते हैं देखो सब जादे scoring chapter आपको chemistry मिलेंगे physics में थोड़े से कम होते जाएंगे physics में बात करें सबसे पहले आपको करना है error dimension analysis जो है या तो error से question आ जाते है या तो vernier caliper और screw guard से question आ जाएगा basic dimension से question आ जाएगा बहुत easy आप किसी का crash course भी देख लो अगर पता होना चीए तो आप इसको बिल्कुल भी मत छोड़ना next है communication system यह आपका एकदम और एकदम वाला रटने वाला काम है physics में सबसे easy chapter है और उसके बाद है semiconductor devices जहाँ डायोड जैनर डायोड है न पी एन जंक्शन डायोड बहुत ज्यादा easy chapter है doping ओपिंग आ यह कर रह में अगर थोड़ा level बढ़ा दूं तो scoring भी है easy भी है that is current electricity क्योंकि यहां से लगभग दो questions आ रहे होते हैं हर साल gravitation अगर आपने वो कर लिया है that is क्या आपका एक chapter होते है न सबसे पहला electrostats पूरा same रहते है बस कुछ चीज़ें जो है change हो रही होती gravitation में optics हाला की lengthy है लेकिन scoring है और again modern physics में पूरा photoelectric effect और उसके बाद हमारा जितने beam work done वगर है सब चीज़ें थर्मोडैनमिक्स भी आपर है बहुत जादा repeat होते है तो आप पहले make sure करो इन 8 chapter को कर लो फिर आगे की तरफ deep में move करना इसके बाद अगर आप बोलो यह सब करो उसके बाद tough में आओ उसके बाद आप करो भई electric के और भी chapter magnetic के फिर आप mechanics में आओ यह बाद में लेकिन पहले आप इन chapters को करो ठीक है sir चलिए next चलते हैं भई हम math के तरफ math के अगर अगर आपन easy topics देखें तो आर वो सबसे easy यार इसको मैंने अपने life में 3 या 4 घ सोच लो youtube से पढ़ा था इत्ते time पहले की बात है और उसके बाद भी सिर्फ एक बार पढ़ने के बाद भी इसमें guaranteed में सबसे पहले टिक करके आया था mathematical reasoning में कुछ भी नहीं है easily आप यहां से plus 4 निकाल पा रहे होगे same in the case of stats यहां पे कुछ नहीं mean mode और median आपको करना रहता है एक दम जादा basic question आता है repetitive question आता है बहुत बार आपको देखा होगे matrices से भी एक अलग question आता है determinant से भी अलग question आता है और यह easy chapters है math के और last आप कहाता है height and distance जहां basic common sense 10th वाले दिमार्क से question solve कर रहे होते हो तो यह 5 chapter जो है most easy chapter है थोड़ा सा अगर level बढ़ाएंगे तो probability में solve कर आते हैं अगरा probability बनाओगे और PNC बनाओगे दोनों same type of वो है तो आपको काफी मजा आएगा next है vector 3D एक question vector से आता है कई पर दो question 3D से आ रहे होते हैं तो सबसे पहले आपका फिर preference chapter यह होना चाहिए area under the cover से बहुत simple question आता है जहां आपको 2-3 curve दे देंगे और जो बीच में area बन रहा होगो उसका integration करना आना चाहिए differential equation बहुत जाता important है जहां homogeneous और linear से बहुत सारे question आते हैं same type के previous question देखो इसलिए इन सब के लिए आपको standard थोड़ा differentiation आना चाहिए और integration आना चाहिए जहां basic आपका सारे आपको standard function का integration वगर आना चाहिए तो आप इतना minimum करो इसके बाद आप deep LCD करो limits continuous differentiality आप straight line करो आप circle करो आप indefinite integration है ना बहुत सारे फिर chapter से वो करो लेगिन पहले आप इनको preference दो तो ये थे यार आप लोग के अलग-अलग chapters these are in the maths ये आपके physics में रहेंगे और ये आपके chemistry में रहेंगे जो आपको सबसे पहले करने हैं और ये मैं बहुत दिमाग से बता रहा हूँ एक average student की क्या approach होनी चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूँ कोई इतने अच्छे से नहीं ठीक है तो अगर आपको अपने मौक में थोड़े score बढ़ते हुए दिखेंगे ना तब पढ़ाई करने का मन करेगा अगर आप पहले ही definite integration पढ़के जा रहे हो मौक लगा रहे हो नंबर नहीं आ रहा तो वैसी काम तमाम है ये सार chapters पहले करो confidence आएगा मौक में नंबर पर आपकी आगे पढ़ाई होगी तो ये सब आप chapters जरूर करना आप चाहो तो screenshot ले सकते हो किसी भी point of time पे तो वीडियो कैसे लगा मेरे को जरूर बताना अगेन एक चीज़ बोल रहा हूँ पर्सनल लेवल पर कुछ बात करना चाहते है इंस्टाग्राम में हो तो मैंको इंस्टाग्राम पर भी message कर सकते हो यूजर ने में मेरा at the rate people underscore 1405 लिंक आपको direct description में मिल रही होगी और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो भाई हम बहुत जल्दी 10,000 subscribers महुंशने वाले हैं आप क्राइटीज में computer science के लिए category wise कितने marks और percentile लगेंगे तो वो वीडियो यार almost shoot हो गई है थोड़ा से पाट बचा है और उसके बाद वो भी मैं डाल रहा हूंगा तो अगर आपका कोई suggestion है तो में को comment section में बता सकते हो open to all channel है हम सब का channel है इसलिए subscribe कर लेना मैं मिल रहा हूं आपसे नेक्स वीडियो में till then all the very best take care